नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
1932 का खतियान और ओबीसी आरक्षण का बिल पास। Jharkhand में 1932 का खतियान ही स्थानीयता का आधार होगा। हेमंत सोरेन सरकार ने शुक्रवार को इस बिल को विधानसभा से पारित करा लिया है। विपक्ष की ओर से इसमें कई संशोधन आए, प्रवर समिति को भेजने का भी प्रस्ताव आया, लेकिन विनोद सिंह के संशोधन को छोड़कर किसी भी प्रस्ताव को मानने से सरकार ने इनकार कर दिया। बता दें, Jharkhand स्थानीय व्यक्तियों की परिभाषा, परिणामी सामाजिक, संस्कृति एवं अन्य लाभ को ऐसे स्थानीय व्यक्तियों तक विस्तारित करने के लिए विधेयक 2022 में सरकार ने सिर्फ विनोद सिंह के संशोधन को स्वीकार किया है। विधानसभा सत्र के दौरान मुख्यमंत्री ने विधेयक में थर्ड एवं फोर्थ ग्रेड की नौकरी को स्थानीयता की नीति को नियोजन नीति से जोड़ा। उन्होंने कहा है कि 1932 का खतियान जिन लोगों के पास होगा वे लोग ही थर्ड और फोर्थ ग्रेड की नौकरी के पात्र होंगे। 11 नवंबर को अब धर्म सम्मान अधिकार और पहचान दिवस के रूप में मनाएगी राज्य की जनता। झामुमो। Jharkhand मुक्ति मोर्चा नेता सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि 11 नवंबर राज्य के लिए ऐतिहासिक दिन है। उन्होंने कहा है कि इस दिन ही 2021 को अलग सरना धर्म कोड की मांग को विधानसभा से पारित कर केंद्र को भेजा गया था और अब फिर 11 नवंबर 2022 को राज्य की साढ़े तीन करोड़ लोगों की उम्मीदों के अनुसार 1932 खतियान आधारित स्थानीय नीति और ओबीसी को 27 प्रतिशत आरक्षण को लागू करने के लिए प्रस्ताव पास किया गया। उन्होंने कहा है कि 11 नवंबर को अब राज्य की जनता हर साल धर्म, सम्मान, अधिकार और पहचान दिवस के रूप में मनाएगी। राष्ट्रपति का Jharkhand दौरा को लेकर राज्यपाल ने की बैठक। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के Jharkhand दौरे को लेकर राज्यपाल रमेश बैस ने शुक्रवार को राजभवन में राज्य के आला अधिकारियों के साथ महत्वपूर्ण बैठक की। बैठक में राज्य के मुख्य सचिव और डीजीपी भी मौजूद थे। बता दें, भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू अपने दो दिवसीय दौरे पर Jharkhand आने वाली हैं। Jharkhand के स्थापना दिवस के कार्यक्रम में भाग लेंगी। राष्ट्रपति के Jharkhand दौरे को लेकर सभी तरह की तैयारियां की जा रही है। वहीं राजभवन में भी उनके आगमन को लेकर विशेष तैयारी की जा रही है। शुक्रवार को राष्ट्रपति के Jharkhand आगमन को लेकर राज्यपाल रमेश बैस ने राजभवन में वरीय अधिकारियों के साथ बैठक की। 1932 खतियान पर राजनीति। Jharkhand में महागठबंधन की सरकार ने राज्य के ओबीसी समुदाय के लिए सरकारी नौकरियों और शिक्षण संस्थानों में आरक्षण की सीमा 14 से बढ़ाकर 27 प्रतिशत करने तथा 1932 खतियान आधारित स्थानीय नीति विधेयक को सदन के एक दिन के विशेष सत्र से पारित करा लिया है। साथ ही इसे राज्यपाल के माध्यम से संविधान की नौवीं अनुसूची में शामिल करने के लिए केंद्र सरकार को भेजने का संकल्प लिया है।
इस बीच इस पर राजनीति शुरू हो गई है, जहां मंत्री इसे उपलब्धि बता रहे हैं, वहीं विपक्ष आई वाश करार दे रहा है। बता दें, भारतीय जनता पार्टी के विधायक में सचेतक बिरंची नारायण ने कहा है कि इस प्रक्रिया को पूरी होने में वर्षों लग जाएंगे और तो और यह नौवीं अनुसूची में शामिल होने से पहले ही रिजेक्ट हो जाएगा, क्योंकि बिना सर्वे करा कोई आधार बताए ओबीसी आरक्षण बढ़ाने की बात कही जा रही है, जबकि कर्नाटक ने पहले सर्वे कराया है, उसके आधार पर ओबीसी आरक्षण बढ़ाने के मामले को नौवीं अनुसूची में शामिल कराने का प्रस्ताव भेजा है। Jharkhand पदों एवं सेवा के रिक्तियों में आरक्षण विधेयक 2022 पास। Jharkhand पदों एवं सेवा के रिक्तियों में आरक्षण विधेयक 2022 विधानसभा से पारित हो गया है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने विधेयक को सदन में पेश किया था। कुछ संशोधन प्रस्तावों के अतिरिक्त इस विधेयक को सभी दलों का समर्थन मिला है। हालांकि बीजेपी विधायक और पूर्व स्वास्थ्य मंत्री भानु प्रताप शाही ने कहा है कि हम विधेयक का समर्थन करने आए हैं, लेकिन इस पर चर्चा होनी चाहिए। वहीं स्पीकर रविंद्रनाथ महतो ने उनको कहा है कि आपने कोई संशोधन प्रस्ताव डाला ही नहीं, आपके इतने बड़े दल से केवल रामचंद्र चंद्रवंशी ने ही संशोधन प्रस्ताव डाला है। पश्चिमी सिंहभूम में सुरक्षा बलों पर हमले की साजिश नाकाम। पश्चिमी सिंहभूम जिले के टोटो थाना क्षेत्र के जंगल क्षेत्र से शुक्रवार को देर शाम ग्यारह आईडी बरामद किए गए हैं। पुलिस सूत्रों ने बताया है कि टोटे थाना क्षेत्र के गोइलकेरा में नक्सलियों ने तलाशी अभियान में जुटी सुरक्षा बलों की टीमों को उड़ाने की योजना बनाई थी। हालांकि इन बमों को जानकारी मिलने के तुरंत बाद उन्हें निष्क्रिय कर सुरक्षा बलों के बम निरोधक दस्ते ने नक्सलियों के मंसूबे पर पानी फेर दिया है। मामले की छानबीन भी जारी है। पुलिस सूत्रों ने बताया है कि पश्चिमी सिंहभूम जिले के टोटो थाना क्षेत्र के जंगल में सुरक्षा बलों को निशाना बनाने के लिए प्लांट किए गए ग्यारह सीरीज आईडी को जवानों ने बरामद कर नक्सलियों के मंसूबे पर पानी फेर दिया है। खतियान आधारित स्थानीय नीति पर सरकार ने बनाया बोका। पूर्व महाअधिवक्ता। Jharkhand उलगुलान संघ द्वारा छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 की 114वीं वर्षगांठ पर कचहरी मैदान में आदिवासी मुंडा समाज द्वारा सीएनटी एक्ट स्मरण उलगुलान दिवस मनाया गया। कचहरी मैदान स्थित शताब्दी शिलालेख पत्थर के पास भेगरा पढ़ा राजा सनिका भेगरा और गुड़िया पढ़ा राजा हाबिल गुड़िया के नेतृत्व में दिरी चापी स सुनुम ससांग का कार्यक्रम किया गया। इस दौरान जिले के समस्त पढ़ा राजाओं, मुंडाओं और अधिकारियों ने बिरसा पार्क पर स्थित बिरसा मुंडा की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया। मुख्य वक्ता पूर्व महाधिवक्ता अजीत कुमार ने लोगों को सीएनटी एक्ट की विशेषताओं को बताया। उन्होंने बताया कि Jharkhand के आदिवासियों की स्थिति कितनी खराब है। उन्होंने कहा कि वर्तमान सरकार से लेकर पूर्व की सरकारों ने यहाँ के आदिवासियों और मूलवासियों को बोक्का बनाने का काम किया है। उन्होंने कहा है कि ताज़ा उदाहरण है कि सरकार ने खतियान आधारित जो स्थानीय नीति बनाई है, उसमें एक क्लॉज लगा दिया है कि जब केंद्र सरकार इसे नौवीं अनुसूची में शामिल करेगी तब यह राज्य में लागू होगा।
कोडरमा में Hemant हटाओ Jharkhand बचाओ कार्यक्रम। Hemant हटाओ Jharkhand बचाओ कार्यक्रम के निमित्त शुक्रवार को भारतीय जनता पार्टी कोडरमा जिला के झुमरी तिलैया मंडल, कोडरमा नगर मंडल एवं कोडरमा ग्रामीण मंडल द्वारा संयुक्त रूप से Jharkhand सरकार की कथित गलत नीतियों एवं प्रखंड कार्यालय में व्याप्त भ्रष्टाचार के खिलाफ जनाक्रोश रैली झुमरी तिलैया के महाराणा प्रताप चौक से लेकर प्रखंड कार्यालय कोडरमा तक निकाला गया। प्रखंड कार्यालय के समीप सभा का आयोजन किया गया, जिसकी अध्यक्षता जिला अध्यक्ष नितेश चंद्रवंशी ने किया। आरक्षण और स्थानीय नीति पारित करा जनता को धोखा दे रही सरकार, रघुवर दास। पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने कहा है कि हेमंत सोरेन के नेतृत्व वाली सरकार पूरी तरह से विफल है। Hemant सरकार विधानसभा से 1932 आधारित स्थानीय नीति और आरक्षण संशोधन विधेयक पारित करा जनता को धोखा दे रही है। Jharkhand की जनता 2019 के इसी झांसे में आकर कि आप अबुआ राज बनाइए कह तीन माह के अंदर स्थानीयता नीति बनाएंगे, लेकिन सरकार के तीन साल के अधिक बीत गए, लेकिन खतियान 1932 का रोग इन्हें याद नहीं आया। जब ईडी मुख्यमंत्री के द्वार गए तो तब इनको सरकार आपके द्वार याद आए। 1932 का खतियान याद आया, वहीं सत्ताईस फीसदी आरक्षण भी याद आया। इस पूरा Jharkhand का पिछड़ा समाज यह जान चुका है कि पंचायत में आरक्षण था, उसको समाप्त किए, नगर चुनाव का आरक्षण समाप्त किया। एनआईए ने 11 नक्सलियों के खिलाफ चार्जशीट दाखिल की। राष्ट्रीय जांच एजेंसी ने Jharkhand में लातेहार जिले में राष्ट्र विरोधी गतिविधियों से जुड़े मामले में 11 नक्सलियों के खिलाफ चार्जशीट दाखिल की है। इनमें दो गिरफ्तार और नौ फरार आरोपित शामिल हैं। एनआईए ने लातेहार के गारू थाना क्षेत्र से माओवादियों के कैंप से गोला बारूद की बरामदगी मामले में ग्यारह फरार आरोपियों के खिलाफ चार्जशीट दाखिल की है। देवघर में अपराधी को पकड़ने गई पुलिस पर फायरिंग। शुक्रवार देर शाम संथाली मोहल्ला में अपराध की योजना बना रहे अपराधियों को पकड़ने गई जसीडीह थाना पुलिस पर अपराधियों ने फायरिंग कर दी है। आत्मरक्षा के लिए पुलिस की ओर से भी फायरिंग की गई। फायरिंग में कोई हताहत नहीं हुआ है। पुलिस ने चार अपराधियों को धर दबोचा भी है। पकड़े गए अपराधियों के पास से एक पिस्तौल बरामद किया गया। सूचना पर एसपी सुभाष चंद्र जाट जसीडीह थाना पहुंचे। पुलिस पदाधिकारियों से घटना के संबंध में बातचीत की और निकल गए। फिलहाल पुलिस ने कुछ भी बताने से साफ इनकार कर दिया है। नए शैक्षणिक सत्र से बदल जाएगा पीएचडी की डिग्री प्राप्त करने का प्रारूप। रांची यूनिवर्सिटी उच्च शिक्षा में कई बदलाव कर रही है। आरयू के पीएचडी छात्र अब एक लिखित घोषणा प्रस्तुत करेंगे कि उन्होंने थीसिस लिखते समय साहित्यिक चोरी का सहारा नहीं लिया है। प्रमाण पत्र अंतिम शोध पत्र के साथ जमा करना होगा। इस प्रस्ताव को आरयू की एकेडमिक काउंसिल ने मंजूरी दे दी है। सिंडिकेट ने विश्वविद्यालय अनुदान आयोग और भारत के राजपत्र द्वारा निर्धारित दिशा निर्देश को ध्यान में रखते हुए शोध पत्रों के लिए साहित्यिक चोरी की जांच को भी मंजूरी दी है।
पलामू के सेंट्रल जेल में नशे के आदी कैदियों के निशाने पर छिपकली। पलामू के मेदिनीनगर सेंट्रल जेल में नशे के आदी कैदियों के निशाने पर छिपकली हैं। बता दें, इन नशेड़ियों की हरकतों के बारे में जानकर हैरान हो जाएंगे। दरअसल वे छिपकली की पूंछ को काट कर उसे जला देते हैं और उसके बाद उसका सेवन करते हैं। डॉक्टरों की माने तो ये काफ़ी नुकसानदायक है। जेल अधीक्षक ने कहा है कि पहले कैदियों द्वारा ऐसा किया जाता होगा, फिलहाल ऐसा कुछ नहीं है। वैसे जांच के बाद उचित कार्रवाई की जाएगी। बताया जा रहा है कि जेल के अंदर कैदी वार्ड में जो भी छिपकली इन कैदियों को दिखती है, उन छिपकलियों को पकड़कर वे उसकी पूंछ को काट देते हैं। कई ऐसे कैदी हैं जो पूंछ को धूप में सुखा लेते हैं। सुखाने के बाद उसे चीलम में भरकर भी पी जाते हैं। स्थानीय नीति और ओबीसी आरक्षण बिल पारित होने पर जश्न। Jharkhand विधानसभा में शुक्रवार को 1932 खतियान आधारित स्थानीय नीति और ओबीसी को 27% आरक्षण विधेयक के पारित होने पर राज्य भर में झामुमो कार्यकर्ता जश्न मना रहे हैं। इसी कड़ी में खूंटी के भगत सिंह चौक में कार्यकर्ताओं ने आतिशबाजी कर एक दूसरे को तथा लोगों को मिठाई खिलाकर बधाई दिया। बता दें, इस मौके पर जिला अध्यक्ष जुबैर अहमद ने कहा है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के नेतृत्व में Jharkhand के हित में नित नए नए फैसले लिए जा रहे हैं। इसी कड़ी में राज्य सरकार द्वारा कैबिनेट से पारित खतियान आधारित स्थानीय नीति और ओबीसी को 27% आरक्षण विधेयक को विधानसभा से पारित किया गया। पलामू में सरकारी स्कूल टीचर खुद रहते थे गायब, डीसी ने लिया एक्शन। पलामू जिला के उपायुक्त ने जिला शिक्षा अधीक्षक को सतबरवा के घुटुआ के राजकीय प्राथमिक विद्यालय के सरकारी शिक्षक कुंदन कुमार को निलंबित करने का निर्देश दिया है। उन्होंने सहायक समाहर्ता श्रीकांत बिस्पुते द्वारा की गई जांच के आलोक में यह कार्रवाई की है। बताया जा रहा है कि जांच की भनक लगते ही निजी शिक्षक फरार हो गया। इस पूरे मामले में उपायुक्त ने त्वरित एक्शन लेते हुए जिला शिक्षा अधीक्षक को आरोपी सरकारी शिक्षक कुंदन कुमार को सस्पेंड करने का भी निर्देश दिया है। दरअसल घुटुआ के ग्रामीणों ने उपायुक्त श्री दोड्डे से महीनों शिक्षक के गायब रहने व अपने स्थान पर निजी व्यक्ति से शिक्षण का कार्य कराने को लेकर शिकायत की थी। सिमडेगा के बंगरू में सरकार आपके द्वार कार्यक्रम। शुक्रवार को Jharkhand विधानसभा के विशेष सत्र में 1932 के खतियान आधारित स्थानीय नीति और ओबीसी आरक्षण बिल के पेश होने पर बधाई देने का सिलसिला जारी है। बता दें, सिमडेगा विधायक भूषण बड़ा की पत्नी स पाकरटांड जिला परिषद सदस्य जोशीमा खाखा ने कहा है कि आज का दिन Jharkhand के इतिहास में स्वर्णिम अक्षरों से लिखा जाएगा। Jharkhand अलग राज्य बनने का सपना अब साकार हुआ है। उन्होंने कहा है कि महागठबंधन की सरकार जो कहा वो किया। राज्य की आकांक्षाओं के अनुरूप महागठबंधन की सरकार ने अपनी जिम्मेदारी निभाई है। बता दें, सरकार आपके द्वारा कार्यक्रम के तहत सिमडेगा प्रखंड की बंगरू पंचायत में कार्यक्रम को संबोधित करते हुए जिप सदस्य जोशीमा खाखा ने कहा है कि Jharkhand की गठबंधन सरकार ने वादा ही किया, उसे पूरा कर दिया है।
स्थानीय नीति पारित होने पर सरायकेला खरसावां में जश्न। शुक्रवार को Jharkhand विधानसभा का विशेष सत्र में हेमंत सोरेन सरकार ने 1932 के खतियान आधारित स्थानीय नीति और ओबीसी आरक्षण विधेयक पारित करने पर राज्य में पार्टी कार्यकर्ता जश्न मना रहे हैं। सरायकेला खरसावां जिला के तीन विधायक, सरायकेला विधायक सह राज्य के परिवहन मंत्री चंपई सोरेन, खरसावां विधायक दशरथ गगई और ईचागढ़ विधायक सविता महतो ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को बधाई देते हुए गुलदस्ता भेंट किया। इस मौके पर खरसावां विधायक दशरथ गगई ने कहा है कि आज का दिन Jharkhand के लिए ऐतिहासिक रहा है। जमशेदपुर में किहो नृत्य पेश करेंगी सिमडेगा की छात्राएँ। जमशेदपुर में 15 नवंबर से 19 नवंबर तक आयोजित संवाद कार्यक्रम में भाग लेने के लिए सिमडेगा से गोंडवाना लॉज की चौदह छात्राओं की टीम रवाना हुई है। ये टीम पारंपरिक नृत्य प्रस्तुत करेंगी। वहां पर सत्या ठाकुर की अगुवाई में टीम द्वारा किहो नृत्य प्रस्तुत किया जाएगा। जमशेदपुर में तीन दिन विशेष प्रशिक्षण के बाद 15 नवंबर को किहो नृत्य की प्रस्तुति बड़े मंच पर होगी। इसमें 10 देशों के आदिवासी शामिल होंगे। गोंडवाना लॉज की छात्राओं ने कहा है कि पहली बार हम इतने बड़े मंच पर अपना नृत्य प्रस्तुत करने जा रहे हैं, इसके लिए हमें काफ़ी उत्साह है। Jharkhand हाई कोर्ट ने सरकार से पूछा, कब आएगी देवघर के त्रिकूट रोपवे हादसे की रिपोर्ट। Jharkhand हाई कोर्ट ने देवघर में गत 10 अप्रैल 2022 को हुई त्रिकूट पर्वत रोपवे हादसे को लेकर स्वतः संज्ञान से दर्ज जनहित याचिका पर सुनवाई की। Chief justice doctor Ravi Ranjan और जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की खंडपीठ ने मामले की सुनवाई के दौरान पक्ष सुनने के बाद राज्य सरकार से पूछा है कि हादसे की रिपोर्ट कब तक आएगी। घटना हुए सात माह गुजर गया है और अब तक रिपोर्ट नहीं आई है। हादसे की जांच किस स्तर पर है और कितना समय लगेगा। खंडपीठ ने अगली सुनवाई के दौरान रिपोर्ट पेश करने को कहा है। मामले की अगली सुनवाई 18 नवंबर को होगी। टाटानगर, पटना और हावड़ा से चलने वाली छह ट्रेनें 16 तक रद्द। Jharkhand के Ranchi और टाटानगर, बिहार के पटना, बंगाल के हावड़ा और संतरागाछी, उड़ीसा के झारसुगुड़ा के अलावा छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र से चलने वाली आधा दर्जन से अधिक ट्रेनों को 16 नवंबर तक रद्द कर दिया गया है। कई ट्रेनों के रूट भी डाइवर्ट किए गए हैं। दक्षिण पूर्व रेलवे ने यह जानकारी दी है कि दक्षिण पूर्व रेलवे की ओर से दी गई जानकारी में बताया गया कि बिलासपुर मंडल में नॉन इंटरकूलिंग कार्य की वजह से सात जोड़ी ट्रेनें रद्द रहेंगी। उन्नीस सौ बत्तीस खतियान व ओबीसी आरक्षण पारित होने पर भूषण बड़ा ने दी सीएम को बधाई। सिमडेगा विधायक भूषण बड़ा ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मुलाकात कर बधाई दी है। विधानसभा से उन्नीस सौ बत्तीस का खतियान आधारित स्थानीयता विधेयक पारित करने एवं ओबीसी को सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण को मंजूरी देने के लिए आभार जताया। विधायक भूषण बड़ा ने कहा है कि उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान के आधार पर स्थानीयता नीति परिभाषित होने से Jharkhand के आदिवासियों को काफ़ी फायदा होगा, उनके अधिकारों की रक्षा होगी। बता दें, सिमडेगा विधायक भूषण बड़ा ने कहा है कि उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान के आधार पर स्थानीयता नीति से आदिवासियों की सत्ता और संसाधनों में उनकी भागीदारी बढ़ जाएगी।
शहीद रमेश सिंह मुंडा की जयंती पर बोले मिथिलेश ठाकुर, 2024 तक हर घर में नल से जल। Jharkhand के पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने कहा है कि दिसोम गुरु शिबू सोरेन ने संघर्ष किया और Jharkhand अलग राज्य बना। उनके पुत्र हेमंत सोरेन के नेतृत्व में राज्य में सभी क्षेत्रों में विकास हो रहा है, सभी वर्गों के साथ न्याय भी हो रहा है, चिर प्रतीक्षित मांग पूरी हो रही है। 2024 तक हर घर में नल से जल की व्यवस्था कराएंगे। वे बुड्डू में शुक्रवार को शहीद रमेश सिंह मुंडा की जयंती पर आयोजित पाँच दिवसीय खेल महोत्सव के समापन समारोह में बतौर मुख्य अतिथि बोल रहे थे। लोहरदगा में खेत में सिंचाई करने गए दो किसानों की करंट लगने से मौत। लोहरदगा जिले के सेन्हा थाना क्षेत्र के तोड़ार पंचायत अंतर्गत सिठियो पुल के पास अपने खेत में सिंचाई करने गए दो किसान की मौत बिजली करंट की चपेट में आने से हो गई। बताया जाता है कि सिठियो गांव निवासी मकरू साहू के पुत्र कंचन साहू अड़तीस वर्षीय एवं मांडू उरांव के पुत्र विश्राम उरांव शुक्रवार सुबह सिठियो कोयल नदी किनारे अपने खेत में सिंचाई करने के लिए गए थे। इस दौरान बिजली प्रवाहित खुला तार की चपेट में आ गए, जिससे मौके पर ही दोनों किसानों की मौत हो गई। Jharkhand के इतिहास में स्वर्ण अक्षरों में दर्ज हुआ 11 नवंबर का दिन। Jharkhand विधानसभा से Jharkhand वासियों की आत्मा और अस्मिता से जुड़े 1932 खतियान आधारित स्थानीयता और नियुक्ति तथा सेवाओं में आरक्षण वृद्धि का विधेयक पारित हो चुका है। पूरे Jharkhand के लिए दिन विशेष और ऐतिहासिक है। बता दें, पूरा Jharkhand जश्न और खुशियां मना रहा है। इन दोनों विधेयकों के सदन से पारित होने के बाद विधानसभा परिसर में संवाददाताओं को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि एक बार फिर Jharkhand के लिहाज से 11 नवंबर का दिन इतिहास के पन्नों में स्वर्ण अक्षरों में दर्ज हो चुका है। जिला कंज्यूमर फोरम में कंप्यूटराइज करने के मामले। Jharkhand हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश डॉक्टर रवि रंजन और न्यायाधीश सुजीत नारायण प्रसाद की अदालत ने राज्य के सभी जिला कंज्यूमर फोरम को कंप्यूटराइज करने की मांग को लेकर दायर याचिका पर शुक्रवार को सुनवाई की। अदालत ने मामले में सभी पक्षों को सुनने के बाद केंद्र सरकार को दो सप्ताह में विस्तृत अद्यतन और बिंदुवार जवाब पेश करने को कहा है। याचिकाकर्ता के अधिवक्ता सुभाषिस रसिक सोरेन ने बताया है कि प्रार्थी नवीन झा ने Jharkhand के सभी जिला कंज्यूमर फोरम को कंप्यूटराइज करने की मांग को लेकर Jharkhand हाईकोर्ट में याचिका दायर की है। उसी याचिका पर सुनवाई हुई। अदालत ने पूर्व में भी मामले में केंद्र सरकार को जवाब पेश करने को कहा था। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.